नमस्कार, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि lazypay बैलेंस को आप bank account के अंदर कैसे करके ट्रांसफर कर सकते हैं। मैंने दो तीन वीडियो आप लोगों को पहले ही इस चैनल के ऊपर बना के दिया है, जहां पे मैंने बताया है कि lazypay कार्ड के बैलेंस को आप कैसे करके bank account के अंदर ट्रांसफर कर सकते हैं। बस उस वीडियो में बहुत सारा कमेंट हमारे पास आ गया कि जो जिसके पास कार्ड नहीं है वो अपना पैसा को कैसे करके ट्रांसफर कर सकता है। तो फाइनली आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपके एप्लीकेशन में कार्ड का ऑप्शन नहीं या तो फिर आपको कार्ड नहीं मिला हुआ है और आपको लिमिट मिला हुआ है तो उस लिमिट को कैसे करके आप ट्रांसफर कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बट उससे पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं तो सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल वाला नोटिफिकेशन को भी अलाउ करना ना भूलें। तो मैं सबसे पहले यहाँ पे अपने मोबाइल का स्क्रीन रिकॉर्ड अलाउ करके आपको सारी चीज़ें यहाँ पे लाइव करके दिखाऊंगा, ठीक है। तो मैं सबसे पहले अपने मोबाइल का स्क्रीन रिकॉर्ड यहाँ पे अलाउ कर देता हूँ। तो फ्रेंड मैं यहाँ पे lazypay एप्लीकेशन ओपन कर लेता
एप्लीकेशन यहाँ ओपन किया, आपको मेरा मोबाइल स्क्रीन दिख रहा है। तो मुझे यहाँ टोटल जो लिमिट मिला हुआ है, ठीक है, यहाँ पे टोटल जो लिमिट मिला हुआ है वो एक हज़ार का लिमिट मिला हुआ है। और मुझे अगर ये पैसा को bank account के अंदर ट्रांसफ़र करना है तो यहाँ पे Scan एंड पे का भी ऑप्शन है, ठीक है, पे ऑनलाइन का भी ऑप्शन है, दो ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है। बट दोनों ऑप्शन के ऊपर हम यहाँ पे क्लिक करते हैं तो देखते हैं यहाँ क्या प्रोसेस होता है। अगर ये काम नहीं कर रहा है तो फिर आगे का क्या प्रोसीजर होगा, उसको हम कैसे करके ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो फाइनल जैसे Scan एंड पे के ऊपर हम यहाँ पे क्लिक करते हैं तो Scan एंड पे के ऊपर क्लिक करते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो Scan एंड पे यहाँ पे आ गया। Scan एंड पे का जो फैसिलिटी है अभी फ़िलहाल अनेबल है, वो कब चालू होगा वो अगर आप लेना चाहते हैं नोटिफिकेशन तो यहाँ पे नोटिस मी के ऊपर आपको क्लिक करना है। तो फिलहाल मैं यहाँ पे देख पा रहा हूँ कि अभी Scan एंड पे का जो सर्विस है वो अवेलेबल नहीं है और यहाँ से डायरेक्ट आप Scan एंड पे करके ट्रांसफ़र नहीं कर सकते हैं। अब बात करते हैं फ्रेंड कि अगर हम दूसरा ऑप्शन का यूज करें पे ऑनलाइन, तो पे ऑनलाइन के ऊपर हम यहाँ पे सिंपल सा क्लिक करते हैं। तो जैसे ही पे ऑनलाइन के ऊपर क्लिक करते हैं यहाँ पे बहुत सारा मर्चेंट का नाम आ रहा है, ठीक है, कि ये सारा मर्चेंट के ऊपर आप ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हो। बट यहाँ पे पे, पे लेटर ऑप्शन, ये जो एप्लीकेशन है सभी में पे लेटर ऑप्शन आएगा, वहाँ से आप कोई भी सामान परचेस कर सकते हो और उसका पेमेंट कर सकते हो। और यहाँ पे यूपीआई आईडी का जो अगर पेमेंट के ऊपर हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आप डायरेक्टली यूपीआई आईडी यहाँ पे सेलेक्ट नहीं कर सकते हो। तो आखिरकार ऐसा कौन सा एप्लीकेशन है जिसकी मदद से अगर हमारे पास जो कार्ड है वो नहीं है तो उसको हम कैसे करके ट्रांसफ़र करें। तो सबसे पहले क्या करना है, अब आपको एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करना है अपने मोबाइल फ़ोन में, ठीक है। एप्लीकेशन का नाम कौन सा है, एप्लीकेशन का नाम है मेसो। मेसो एक शॉपिंग वेबसाइट है, एप्लीकेशन है जहां पे अच्छे अच्छे क्वालिटी का प्रोडक्ट आपको देखने को मिलता है बहुत ही कम दाम में। अगर आप ऑनलाइन मतलब शॉपिंग भी करते हैं तो ये एप्लीकेशन काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल आपके लिए हो सकता है, क्योंकि ये जो कंपनी है काफ़ी कम रेट में आपको बहुत सारा प्रोडक्ट यहाँ पे प्रोवाइड करवाता है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। तो फिलहाल मैं यहाँ पे मैसो लिख कर सर्च कर लेता हूँ। हमारे पास यहाँ पे एप्लीकेशन ऑलरेडी डाउनलोड है, बट मैं यहाँ पे आप लोगों को दिखाने के लिए सारा चीज़ जो है वो लाइव करने वाला हूँ। तो मैं सिंपल सा ओपन के ऊपर क्लिक करता हूँ। तो जैसे ही मैंने ओपन के ऊपर क्लिक किया है, यहाँ पे देख सकते हो एप्लीकेशन सक्सेसफुली ओपन हो रहा है। तो जब आप पहली बार एप्लीकेशन में आएंगे तो सबसे पहले आपको अपना यहाँ पे अकाउंट क्रिएट करना होगा। अकाउंट क्रिएट करने के लिए आपको मोबाइल नंबर, नाम और अपना जो है ईमेल एड्रेस यहाँ पर रजिस्टर करना होगा। सभी चीज़ें रजिस्टर करने के बाद यहाँ पे कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। तो सिंपल सा यहाँ पे क्या करना है, आपको कोई भी प्रोडक्ट आपको सिलेक्ट करना है। अब प्रोडक्ट यहाँ पे उतना का ही सिलेक्ट करना है जितना आप bank account के अंदर ट्रांसफ़र करना चाहते हैं। तो जैसे कि मैं आप लोगों को दिखाने के लिए कोई भी रैंडम एक अमाउंट यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे कि मुझे ये टी शर्ट खरीदना तो नहीं है, बट मैं यहाँ पे जो प्रोसेस बता रहा हूँ उसको ध्यान से देखिए। दो सौ छिहत्तर रुपया इसका दाम है। तो मैं सिंपल सा इसको बाय के ऊपर क्लिक करता हूँ और बाय के ऊपर क्लिक करने के बाद कंटिन्यू बाय के ऊपर यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। कंटिन्यू बाय के ऊपर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे सबसे पहले अगर पहली बार आप एप्लीकेशन डाउनलोड करेंगे तो यहाँ पे आपको एक डिलीवरी एड्रेस यहाँ पे एंटर करना होगा। तो मैं ये सारी चीज़ें करके रखा हूँ। तो सिंपल सा यहाँ क्या करना है, डिलीवरी टू दिस एड्रेस का ऑप्शन आएगा, इसके ऊपर सिंपल सा क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन आप लोगों के सामने आ जाएगा। जो इसका जो पेमेंट है आप कैसे करना चाहते हैं, जैसे lazypay के थ्रू करना चाहते हैं तो यहाँ पे ऑलरेडी आ गया ऑप्शन, देख लीजिए यहाँ पे पहले नंबर पे ही हमारे यहाँ पे आ गया है lazypay. और अगर आप lazypay से यहाँ पे पेमेंट करते हैं तो यहाँ पे आपको कैशबैक भी मिलता है। तो सिंपल सा हम क्या करते हैं, lazypay के ऊपर क्लिक कर देते हैं। जैसे ही lazypay के ऊपर क्लिक करते हैं यहाँ पे देख सकते हो इक्कीस रुपया का कैशबैक भी मिल रहा है, स्पेशल डिस्काउंट मिल रहा है, ठीक है। और यहाँ पे कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करते हैं तो जैसे ही कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करते हैं यहाँ पे देख लीजिए आगे का है पे नाउ का ऑप्शन आ गया। पे नाउ का ऑप्शन पे जैसे ही हम यहाँ पे क्लिक करते हैं यहाँ पे देख सकते हो पेमेंट सक्सेसफुली हो चुका है। अब पेमेंट जब सक्सेसफुली हो चुका है तो मैं आपको यहाँ पे कंटिन्यू विथ शॉपिंग के ऊपर मैं यहाँ पे क्लिक करके जो अब आगे का जो स्टेप है उसको मैं बता रहा हूँ, ठीक है। तो हम यहाँ से होम पे चलते हैं और सबसे पहले आपको lazypay यहाँ पे ओपन करके दिखा देते हैं कि जो मेरा बैलेंस कटा है ये नहीं कटा है। तो सबसे पहले देख सकते हो यहाँ पे lazypay से मुझे मैसेज भी आ गया है कि dear LazyPay customer your payment has been two five five is successfully, जो कि मैंने मीशो में पेमेंट किया हुआ है, ठीक है। ये तो हो
के होम पेज पर आ जाना है, ठीक है। जैसे ही आप होम पेज पर आएंगे यहाँ पे माय ऑर्डर के ऊपर आपको क्लिक करना है। माय ऑर्डर के ऊपर जैसे ही क्लिक करेंगे तो जो भी प्रोडक्ट आप ऑर्डर किए हुए रहेंगे वो प्रोडक्ट आपको सामने दिखाई देगा। तो सिंपल सा आपको उस प्रोडक्ट को ओपन कर लेना है और उसके बाद नीचे जब आएंगे तो यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन आप लोगों के सामने आ जाएगा। बट वहाँ पे आपको और एक ऑप्शन दिखाई देगा जहाँ पे लिखा रहेगा कैंसिल ऑर्डर। तो सिंपल सा यहाँ पे कैंसिल ऑर्डर के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे कैंसिल जो आप कर रहे हो उसके लिए कोई भी एक रीजन आपको बता देना है। तो यहाँ पे I want to test order, ठीक है, तो इसके ऊपर मैं क्लिक करता हूँ और उसके बाद कैंसिल प्रोडक्ट के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। तो जैसे मैं कैंसिल प्रोडक्ट के ऊपर क्लिक करता हूँ यहाँ पे देख सकते हो ऑर्डर जो है सक्सेसफुली कैंसिल हो चुका है, ठीक है।
ऑर्डर हमारा कैंसिल हो गया है, ठीक है। अब क्या होगा, जो मेरा पैसा है, ठीक है, वो हम लाइव टेस्ट करने वाले हैं, क्योंकि यूट्यूब पर मैंने बहुत सारा वीडियो देखा और मैंने भी वीडियो उस टाइम बना के दिया था जिस टाइम ये ट्रिक वर्क कर रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हो कैंसिल हो चुका है। अब जो मेरा पैसा है, ठीक है, वो bank account के अंदर आता है या तो फिर मेरा मीशो में जो मीशो अकाउंट है उसमें आ जाता है, या तो फिर मेरा lazypay में ट्रांसफ़र होता है। सभी चीज़ें हम यहाँ पे लाइव देखने वाले हैं। तो मैंने यहाँ पे जो है कैंसिल का रिक्वेस्ट डाल दिया। अब मैं यहाँ पे चलता हूँ अपना lazypay के ऊपर। lazypay के ऊपर जाके मैं यहाँ पे देख लेता हूँ क्या मेरा जो पेमेंट है वो इसी अकाउंट में आ रहा है या तो फिर मेरा जो पेमेंट है वो bank account के अंदर ट्रांसफ़र होगा, ठीक है। जो भी होता है मैं लाइव आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। अभी तक देख सकते हो लिमिट मेरा उतना ही है और अभी जब मेरा यहाँ पे पेमेंट आ जाता है फिर मैं आपको आगे यहाँ पे बताता हूँ। दोस्तों मैंने काफ़ी देर इंतज़ार किया, लगभग 15 से 20 मिनट, मुझे यहाँ पे पेमेंट जो है तुरंत रिफंड नहीं मिला है। तो देखिए अगर आपका पेमेंट जो है रिफंड मिल जाता है मीशो एप्लीकेशन पे तो यहाँ पे माय पेमेंट का एक ऑप्शन आप लोगों के सामने आएगा, ठीक है। यहाँ पे माय पेमेंट के ऊपर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आप अपना bank account ऐड करके, जैसे कि मैंने दो बार यहाँ पैसा ट्रांसफ़र किया है उस तरह आप भी कर सकते हो। और अगर आपका पैसा इस एप्लीकेशन में ना आके डायरेक्ट आपको lazypay में रिफंड कर देता है तो फिर अभी आप समझ लेना ये ट्रिक अभी वर्क नहीं कर रहा है। तो मैंने इस ट्रिक को अप्लाई करके काफ़ी बार यूज किया है, बट फिर फिलहाल मैं यहाँ पे टेस्ट करना चाह रहा था, पर रिफंड में कुछ टाइम लग रहा है, जिसके लिए मैं ये क्लियर वीडियो आप लोगों को बता नहीं पा रहा हूँ। तो आप यहाँ पे ट्राई कर सकते हो। मुझे यहाँ पे उम्मीद है कि एक न एक में आपका पेमेंट जो है रिफंड तो होगा ही, तो उस तरीका से आप यहाँ पे अपना बैलेंस को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है फ्रेंड ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया हो, और अगर वीडियो आप लोगों को पसंद आया है तो लाइक शेयर और कॉमेंट करना ना भूलें। और इस वीडियो रिलेटेड कोई भी सवाल अगर आपके मन में है तो आप हमें कमेंट कर कर जरूर बताइएगा। तो चलिए फ्रेंड मिलते हैं किसी अगले वीडियो में।